Hello friends, welcome to Madhav dresses. आज की वीडियो में देखिएगा फ्रेंड्स, हम इस ड्रेस की मैचिंग टोपी बनाना सीखेंगे। बहुत ही प्यारी सी एक हैट बना करके तैयार करेंगे। अभी देखिए, एक दो दिन पहले ही हाल ही में ये वाली ड्रेस की वीडियो अपलोड हुई थी। आप सभी साइज़ में इस ड्रेस को बना सकेंगे। उस वीडियो को आप देख लें, डिस्क्रिप्शन में आपको इस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो आप किसी भी साइज़ में बनाना चाहते हैं तो इस ड्रेस को बना लें। और उस वीडियो के अंदर जो हमने देखिए ड्रेस बनाई थी, ये छः नंबर और सात नंबर दोनों को आ जाएगी। तो आज हम इसकी मैचिंग कैप बनाएँगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए लिया है हमने देखिए दस नंबर का क्रोशिया हुक और वूल हमारी दो कलर की ही है, ऑरेंज और क्रीम। सबसे पहले देखिए हमें इसमें मैजिक रिंग बनाना है इस तरह से। मैजिक रिंग बनाने के बाद हम यहाँ से ये धागे को ऐसे निकालेंगे और इसके बाद यहाँ पर दो चेन बनाएँगे। दो चेन बनाने के बाद यहाँ पर देखिए हम ऐसे हाफ़ डबल क्रोशिया बनाएँगे, तीनों लूप का एक करेंगे। एक हमने चेन बनाई है, एक हमने बनाया हाफ़ डबल क्रोशिया, दो हो गए। फिर नेक्स्ट बनाएँगे तीन हाफ़ डबल क्रोशिया, इस तरह से हम यहाँ पर दस हाफ़ डबल क्रोशिया बना लेंगे। दस हाफ़ डबल क्रोशिया बनाने के बाद यहाँ से देखिए ये वाला धागा है, इसको पकड़ करके खींच देंगे इस तरह से। और उसके बाद हम इसको ज्वाइन करेंगे। शुरू में हमने देखिए यहाँ पर चेन बनाई हुई है, जो दो चेन बनाई थी, इसकी सेकंड वाली चेन में जा करके स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए हमें दो चेन बनानी है और दो चेन बनाने के बाद सेम जगह पर ही हाफ़ डबल क्रोशिया बनाना है। ये बनाया देखिए हमने एक बार और एक हमारी चेन हो गई दो बार। अब इससे नेक्स्ट वाली देखिए ये चेन है, देखिए ये वाली, और इसमें बनाएँगे हम दो बार हाफ़ डबल क्रोशिया, ऐसे देखिए इस तरह से। फिर नेक्स्ट में भी दो बार बनाएँगे। तो यहाँ पर देखिए एवरी चेन में दो दो हाफ़ डबल क्रोशिया बनाते हुए राउंड को हम कंप्लीट करेंगे। लास्ट में आकर राउंड को ज्वाइन करेंगे। शुरू में जो दो चेन बनाई थी सेकंड चेन में जाएँगे और स्लिप स्टिच इसको ज्वाइन कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए फिर से हम दो चेन बनाएँगे और सेम जगह पर ही एक हाफ़ डबल क्रोशिया बना देंगे। अब इससे नेक्स्ट चेन में जाएँगे, यहाँ पर बनाएँगे हम एक बार हाफ़ डबल क्रोशिया और इससे नेक्स्ट चेन में दो बार हाफ़ डबल क्रोशिया इस तरह से, और नेक्स्ट में एक बार हाफ़ डबल क्रोशिया, यानी कि एक बार एक हाफ़ डबल क्रोशिया बनाएँगे, एक बार दो बार, सॉरी एक चेन में दो बार, इस तरह से करते हुए पूरे राउंड को हम कंप्लीट कर लेंगे। लास्ट में आकर के राउंड को हम ज्वाइन कर लेंगे यहाँ पर सेकंड चेन में जा कर के। अब देखिए हमने यहाँ पर एक दो तीन, तीन राउंड बनाए हैं और तीनों में हमने हाफ़ डबल क्रोशिया बढ़ाए हैं। अब यहाँ से जो हम राउंड स्टार्ट करेंगे उसमें हम कोई भी हाफ़ डबल क्रोशिया बढ़ाएँगे नहीं, सबके ऊपर एक एक ही बनाएँगे। यहाँ पर देखिए हमने पहली चेन में बनाया एक बार, दूसरी चेन में भी एक बार, तीसरी चेन में भी एक बार, यानी कि हर चेन में एक एक बार बनाते हुए इस तरह से राउंड कंप्लीट कर लेंगे। और इस तरह से ही देखिए मैं यहाँ पर चार पाँच राउंड लगा लूंगी अपने kanhaji की सर की हाइट के अकॉर्डिंग। तो ये हम कर लेते हैं कंप्लीट, फिर दिखाते हैं आपको आगे कि कैसे करना है।
अब यहाँ पर देखिए आगे हमने चार राउंड और बनाए हैं। पहले देखिए हमने एक, दो, तीन तीन राउंड बनाए थे, उसके बाद हमने कोई इंक्रीज नहीं किया तो यहाँ से एक, दो, तीन, चार चार राउंड हमने बनाए। अब यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है, एक चेन लेनी है। चेन लेने के बाद इसी चेन के अंदर हम सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। इसी चेन में हम दो बार सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। यहाँ से देखिए हमें अपनी हैट की जो फ्रिल है वो बनानी स्टार्ट करी है हमने यहाँ से। तो हम यहाँ पर हर एक चेन में दो दो सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। इस तरह से देखिए नेक्स्ट चेन में भी जाएँगे, दो सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। तो जितनी भी चेन है सभी में बना लेते हैं दो दो सिंगल क्रोशिया। सभी चेन में हमने दो दो सिंगल क्रोशिया बनाया। अब इसको ज्वाइन करेंगे, फ़र्स्ट वाली चेन में जाएँगे, स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। अब यहाँ पर एक चेन बनाएँगे और एक चेन बनाकर इसी के अंदर एक सिंगल क्रोशिया, नेक्स्ट वाली चेन में भी एक सिंगल क्रोशिया और इससे नेक्स्ट वाली चेन में दो बार सिंगल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट चेन में एक बार सिंगल क्रोशिया, नेक्स्ट चेन में एक बार सिंगल क्रोशिया और उससे नेक्स्ट में दो बार सिंगल क्रोशिया, यानी कि हर थर्ड चेन में हमें दो बार बनाना है सिंगल क्रोशिया। तो इस तरह से करते हुए देखिए हम राउंड को कंप्लीट कर लेंगे। लास्ट में आकर राउंड को हम ज्वाइन कर देंगे फ़र्स्ट चेन में जा करके, देखिएगा ऐसे इस तरह से देखिए ये हमारी हैट बनती जा रही है। और अब हम क्या करेंगे, एक राउंड और लगाएँगे तो एक चेन लेकर के सेम जगह पर ही बनाएँगे एक सिंगल क्रोशिया। अब यहाँ पर देखिए जितनी भी चेन है सभी में हम एक एक सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। और अगर आपको लगता है बीच में कहीं पर भी खिंचाव आ रहा है तो आप कहीं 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 पर एक चेन में दो बार सिंगल क्रोशिया भी बना सकते हैं। वैसे इसमें झोल नहीं आएगा, हर एक चेन में एक एक सिंगल क्रोशिया बनाकर बिल्कुल परफेक्ट बनेगा ये। तो चलिए बना लेते हैं इसे, फिर दिखाते हैं आगे आपको कि कैसे करना है। लास्ट में आकर राउंड को ज्वाइन कर देंगे ऐसे स्लिप स्टिच से और एक चेन लेकर के धागे को हम यहाँ पर कट कर देंगे। अब इसके बाद हमें देखिए ये वाला कलर लेना है, इसमें नोट लगानी है और नोट लगाने के बाद जहाँ पर हमने कट किया है यहीं पर बनाएँगे इसको हम डाल करके देखिए सिंगल क्रोशिया। सिंगल क्रोशिया बना करके दो चेन बनाएँगे और दो चेन बना करके सिंगल क्रोशिया की ये दो लूप हैं, इनको देखिए ऐसे पिक करेंगे और यहाँ पर ऐसे निकाल लेंगे धागे को और यहाँ पर डबल क्रोशिया बना देंगे। इसको बनाने के बाद देखिए ऐसे करके देख लेंगे हम, हमारी दो चेन स्किप हो रही है, थर्ड चेन में जा करके सिंगल क्रोशिया से इसको ज्वाइन करेंगे। ये धागे चलिए हमें यहाँ एडजस्ट करने थे, आते हुए कर लेंगे इनको एडजस्ट। अब यहाँ पर फिर से दो चेन बनाएँगे, दो चेन बना करके ये सिंगल क्रोशिया के दो लूप पिक करेंगे ऐसे और यहाँ से ये धागे को निकाल लेंगे। तीन लूप हमारे पास है, तीनों में से देखिए ऐसे दो दो को एक निकाल लेंगे, दो को एक एक बार, यानी कि जैसे कि हम डबल क्रोशिया बनाते हैं। फिर दो चेन स्किप करेंगे, थर्ड चेन में जा करके सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करेंगे। फिर देखिए दो चेन बनाएँगे और यहाँ से दो लूप पिक करके ऐसे धागे को निकाल लेंगे, दो लूप एक बार निकालेंगे, दो लूप एक बार, यानी कि डबल क्रोशिया। फिर दो चेन स्किप करेंगे, थर्ड में सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। तो देखिए इस तरह से हमें इसकी पूरी किनारी को बना करके तैयार कर लेना है। आते हुए हम इन धागों को यहाँ पर एडजस्ट कर देंगे।
लास्ट में आकर राउंड को यहाँ ज्वाइन करेंगे, जो हमने देखिए शुरू में सिंगल क्रोशिया बनाया था, यहाँ पर जा करके इसको स्लिप स्टिच कर देंगे और एक चेन लेकर के यहाँ से देखिए हमें इसको, इसमें नोट आ गई है यहाँ पर। इसको हम यहाँ से देखिए जहाँ सिंगल क्रोशिया किया था इसके अंदर से डाल करके इसको स्लिप स्टिच करेंगे और एक चेन लेकर के धागे को हम यहाँ पर कट कर देंगे। और ये धागा देखिए हमें अंदर की साइड एडजस्ट कर देना है। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर आप इस फ्रिल को कम बनाना चाहते हैं, यहाँ पर जो मैंने ये तीन राउंड लगाए थे तो आप यहाँ पर दो राउंड भी लगा सकते हैं। तो देखिए इस तरह से भी आप इस हैट को रख सकते हैं। अदरवाइज देखिए हम, नहीं तो हमें क्या करना है, यहाँ पर देखिए हम ऐसे करेंगे, एक लूप बनाएँगे इस तरह से। और यहाँ पर देखिए जहाँ से हमने ये राउंड बढ़ाने स्टार्ट किए थे, एक दो तीन, इससे पहले जो हमारे पास देखिए ये रो है, यहाँ पर हम ऐसे सिंगल क्रोशिया के अंदर से इसको डालेंगे और इस लूप को नीचे से देखिए यहाँ से डालेंगे हम ऊपर से ऐसे, और ये लूप को यहाँ से पिक कर लेंगे, ऐसे ऊपर की साइड निकाल देंगे। और फिर इसके बाद यहाँ पर देखिए हमें नेक्स्ट में डालना है इस तरह से, और लूप को निकाल करके इसके अंदर से निकाल देना है। इस तरह से हम चेन बनाते हुए जाएँगे। ये धागा देखिए पीछे की साइड हम बाद में करेंगे इसको। यहाँ पर हमें चेन बनानी है, थोड़ा सा लंबा लूप करना है और नेक्स्ट में डालना है और यहाँ से नीचे से धागा निकाल करके इसके अंदर से निकाल देना है। फिर नेक्स्ट में डालेंगे, फिर ऐसे ही करेंगे और इसको हम देखिए ऐसे ही करते जाएँगे। तो इस तरह से देखिए चेन स्टिच की तरह से बनता जाएगा। अब हमने लास्ट तक देखिए इसको बना लिया ऐसे। अब हम यहाँ से देखिए इस धागे को कट कर देंगे और कट करके इसको ऊपर की साइड यहाँ से निकाल देंगे ऐसे। और निकालने के बाद फिर हम इसको यहाँ से देखिए ऐसे नीचे खींच लेंगे इस तरह से यहाँ पर, और दोनों की नोट लगा देंगे और नोट लगा करके दोनों धागों को हम अंदर की साइड एडजस्ट कर देंगे। तो देखिएगा फ्रेंड्स, हमारी ये सात नंबर लड्डू गोपाल जी की प्यारी सी हैट बन करके रेडी हो गई है। बहुत ही सुंदर बनी है, देखिए एकदम से परफेक्ट आएगी उनको। और यहाँ पर देखिए मैंने एक हैट और बनाई है जो कि हमारे छह नंबर kanhaji के लिए हमने बनाई है, और ये पाँच नंबर को भी आ जाएगी। इसका मेजरमेंट मैं आपको बता देती हूँ। देखिए सात नंबर में हमने शुरू में दस हाफ डबल क्रोशिया बनाए थे, यहाँ पर हमने छह हाफ डबल क्रोशिया बनाए हैं। उसके बाद जैसे हमने आगे के दो राउंड बढ़ाते हुए लगाए थे हाफ डबल क्रोशिया को, इस वाली में भी ऐसे ही लगाएँगे दो राउंड आगे हाफ क्रोशिया बढ़ाते हुए। उसके बाद फिर हमने कोई इंक्रीज नहीं किया, आगे चार राउंड बनाए, इसमें हमने आगे तीन राउंड बनाए। देखिए ये बनाने के बाद हमने तीन राउंड बनाए। तीन राउंड बनाने के बाद फिर हमने सिंगल क्रोशिया का जो वर्क स्टार्ट किया था, यहाँ पर हमने तीन राउंड लगाए थे, इसमें हमने यहाँ पर दो राउंड लगाए हैं। दो राउंड लगाने के बाद किनारी सेम ऐसे ही बनाई है, बाकी सारा सेम ऐसे ही बनेगा।
तो इसको हम पाँच नंबर और छः नंबर दोनों को बहुत आराम से पहना सकते हैं। तो देखिएगा फ्रेंड्स, हमारी दोनों प्यारी सी हैट बन करके रेडी हो चुकी है। अब देखिए, ये तो हो गई हमारी पाँच छः और सात नंबर लड्डू गोपाल जी की हैट। बाकी दो से लेकर पाँच नंबर तक की वीडियोस मेरे चैनल पर अपलोड है, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप वहाँ वहाँ पर जाकर उनको भी बना सकते हैं, दो नंबर से पाँच नंबर तक। बाकी ये वाली पाँच छः नंबर को भी आएगी और ये सात नंबर के लिए है। I hope आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको पसंद आई है ये हैट और वीडियो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन भी प्रेस करिएगा, जिससे कि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचेंगी। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे।